तो नमस्कार। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो हम एक वीडियो, नया वीडियो आपके लिए लाए हैं। बीस चौवन, बीस बाई चौवन एम एम का Mini domal 4track ka size kaise nikaalte hain उसके बारे में बताएंगे। तो उसके बारे में बताएंगे, आपको समझ में आ जाएगा किस तरह मेजरमेंट निकालते हैं, किस तरह साइज निकालते हैं। तो हम टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। आप लोग हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए और कमेंट करिए कि कैसा वीडियो है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सब लोग इसका साइज सबको मालूम पड़ जाए। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं, आगे चलिए। तो हम अब शुरू करते हैं। ये देखिए, जैसे मान लीजिए पत्थर का साइज है, ये पत्थर का साइज हो गया आपको अभी। तो ये अब शुरू करते हैं। ये मान लीजिए आपका हाइट साठ इंच है और बहत्तर इंच लेंथ है। बहत्तर इंच मान लीजिए इसका हाइट साठ इंच है और बहत्तर इंच लेंथ है। ये पत्थर लग गया है। आपका साइज मान लीजिए कोई भी होगा, लेकिन अभी इस साइज का मैं बता रहा हूँ, इसके हिसाब से आप निकाल लेना। तो ये अब हम साइज बताने जा रहे हैं। अभी ये साठ है तो इसमें साठ ये फोर track होगा। एक दो तीन चार, चार ग्लास का मैं बता रहा हूँ। ये बीस बाई चौवन एम एम Mini domal, Mini domal ka size हम बताएंगे। बीस चौवन एम एम Mini domal ka size. तो ये साठ इंच में अभी क्या करते हैं, इसमें माइनस करेंगे, हाइट में माइनस करते हैं। One three four, one three four minus करेंगे तो आपका अंठावन वन फोर आ जाएगा। ठीक है, ये हाइट में माइनस करेंगे तो अंठावन वन फोर आ जाएगा। तो ये अंठावन वन फोर का आठ पीस हैंडल कट जाएगा। एच मतलब हैंडल, हैंडल कट जाएगा अट्ठावन एन फोर का। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पीस कटेगा।
आठ पीस हैंडल कट जाएगा। तो ये हाइट का हैंडल आठ पीस हो गया। अभी अपन फिर इसका अभी एक ग्लास माप अगर निकालना है इसका तो कैसे हाइट का निकालते हैं, तो ये अंठावन वन फोर में आपको फिर माइनस करना होगा तीन थ्री फोर, तीन थ्री फोर माइनस करेंगे तो चौवन हाफ आ जाएगा। ये अभी ग्लास का साइज मैं बता रहा हूँ, ये हाइट का ग्लास का साइज हो गया। अब आपका ये बहत्तर इंच है, बहत्तर, तो इसमें अभी प्लस करेंगे, ये बहत्तर में इसमें प्लस करेंगे। कितना प्लस करते हैं, मेन चीज़ है, आप ध्यान से देखिए। चार फाइव एट प्लस करेंगे, आपका चार फाइव एट करेंगे तो छिहत्तर फाइव एट हो जाएगा, छिहत्तर फाइव एट, छिहत्तर फाइव एट हो गया आपका। अब इसको क्या करेंगे, छिहत्तर फाइव एट है तो इसमें भाग देंगे, ये भाग देंगे तो ये चारों निकल जाएगा आपका। तो चार से भाग देंगे, ये चार खाना बनाना है तो चार से भाग देंगे, तो आपका चार से भाग देंगे छिहत्तर फाइव एट में तो आपका उन्नीस वन एट आ जाएगा। अब उन्नीस वन एट का ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पीस कट जाएगा, ये आठ पीस कट जाएगा। उन्नीस से वन एट का आपको लेंथ आठ पीस कटेगा, ध्यान से देखिए। और फिर इसका भी ग्लास साइज मैं बता दे रहा हूँ, ग्लास साइज अभी इसको कैसे निकालेंगे ग्लास साइज, ये छिहत्तर है, फाइव एट है, अरे सॉरी, ये उन्नीस, उन्नीस वन एट, उन्नीस वन एट ये लेंथ निकला है जो साइज। अब इसमें से माइनस करेंगे, ये जो एक शटर है इसका माइनस करेंगे, उन्नीस वन एट का लेंथ निकला है, इसमें से माइनस करेंगे तीन थ्री फोर, तीन थ्री फोर माइनस करेंगे तो आएगा पंद्रह फाइव एट, पंद्रह थ्री एट आएगा, पंद्रह थ्री एट आएगा, सॉरी पंद्रह थ्री एट आएगा। तो पंद्रह थ्री एट बाई अभी ये चौवन हाफ, चौवन हाफ ये चार पीस चार पीस निकलेगा, चार पीस आपका कांच इसी साइज़ का कटेगा। एक कांच का साइज़ हो गया आपका, एक कांच का भी साइज़ निकाल दिया, हैंडल इंटरलॉक का साइज़ निकाल दिया और आपका ये इंटरलॉक पट्टी इंटरलॉक पट्टी है जो दो दो चार दो छः छः पीस इंटरलॉक पट्टी कटेगी, छः पीस छः पीस इंटरलॉक पट्टी कटेगा, छः पीस इंटरलॉक पट्टी कटेगी। अभी कौन सा अंठावन वन फोर का कटेगा, अंठावन वन फोर, अंठावन वन फोर का छः पीस कटेगा। समझ में आ गया होगा तो आप लोग को ये विंडो के बारे में समझ गया गया, मेजरमेंट कैसे निकालते हैं, मेजरमेंट और ग्लास का साइज, हैंडल का साइज, इंटरलॉक का साइज और सब साइज ये निकाल लेंगे। आपको ध्यान से देखना है, ये सब बीस बाई चौवन M M domal window four track का साइज है। तो इस साइज से आप बनाएंगे तो आपका जो भी मेजरमेंट है वो हिसाब से आप बनाइएगा। और हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और ध्यान से हर एक ये देखिए लिखा हुआ है, इसको ध्यान से देखिए। इस तरह से आपको सीख जाएंगे किस तरह से मेजरमेंट निकालते हैं। ये एग्जाम्पल के लिए मैं साइज बताया हूँ। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें हमारे चैनल को और शेयर ज़रूर कर दें और लाइक कर दें। तो चलिए हम रखते हैं वीडियो, धन्यवाद। हाँ तो दोस्तों, आपको बीस चौवन मिनी डोमाल के बारे में मैं साइज बताया, आपको समझ में आ गया होगा। कैसा लगा वीडियो वो कमेंट में बताइए और लाइक सब्सक्राइब करिए। तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए अब रखते हैं वीडियो, धन्यवाद।